Hello, welcome to nursery class students. Good morning. Today subject is Hindi. आज हम आपको हिंदी का work करवाएंगे। तो स्टूडेंट्स सब अब अपनी हिंदी की कॉपी ओपन करिए। लास्ट मैंने आपको हिंदी में का से ज्ञा तक करवाया था, है ना? तो आज आप करेंगे, आज तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा work है। आज हम क्या करेंगे, आज हम चित्र देखकर नाम का पहला अक्षर लिखो, ठीक है? मतलब जो इस लाइन में चित्र बने हुए हैं उसके सामने हमें यहाँ पर इस नाम का पहला अक्षर लिखना है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो पिक्चर आप अपने घर पे किसी से बनवा लीजिएगा जिसको बनानी आती हो, और फिर आप work अपना करिएगा। तो पहली पिक्चर देखिए किसकी है, ट से टमाटर। कैसे लिखते हैं ट से टमाटर? स्टैंडिंग लाइन और हाफ कर्व, ऐसे लिखते हैं ना ट से टमाटर। तो आप यहाँ पर लिखिए टा से टमाटर पिक्चर के सामने, ठीक है। नेक्स्ट पिक्चर किसकी है, डा से डमरू। डा से डमरू कैसे लिखते हैं? स्टैंडिंग लाइन, फिर ऐसे टर्न किया, फिर ऐसे टर्न किया, ठीक है। नेक्स्ट पिक्चर किसकी है, त से तरबूज। किसकी पिक्चर है ये? त से तरबूज। ता से तरबूज कैसे लिखते हैं? स्टैंडिंग लाइन और फिर ऐसे करके ऐसे। क्या बन गया ये? ता से तरबूज। कहाँ लिखेंगे ता से तरबूज? इसके सामने, ठीक है, यहाँ पर। Okay students, and next picture देखिए अब किसकी बनी है, था से थर्मस। किसकी पिक्चर है ये? था से थर्मस। कैसे लिखेंगे था से थर्मस? स्टैंडिंग लाइन, फिर ऐसे करके ऐसे, फिर बी सर्कल बना देंगे तो क्या बन जाएगा? था से थर्मस। कहाँ पे लिखना है था से थर्मस? पिक्चर के सामने यहाँ पर, ठीक है। अब नेक्स्ट पिक्चर देखिए किसकी है, धा से धनुष। किसकी पिक्चर है? धा से धनुष। धा से धनुष कैसे लिखते हैं? स्टैंडिंग लाइन, फिर जैसे घा से घड़ी बनाते हैं वैसे करके बनाएंगे, फिर छोटा सा सर्कल बना देंगे। क्या बन जाएगा ये? धा से धनुष। कहाँ पर लिखेंगे धा से धनुष? पिक्चर के सामने यहाँ पर, ठीक है। अब नेक्स्ट पिक्चर किसकी बनी है? ना से नल। किसकी पिक्चर है ये? ना से नल। ना से नल कैसे लिखेंगे? स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन और हाफ सर्कल। क्या बन जाएगा? ना से नल। कहाँ लिखेंगे ना से नल? पिक्चर के सामने यहाँ पर, ठीक है स्टूडेंट्स। आ रहा है आपको समझ में? अब नेक्स्ट पिक्चर देखो किसकी है, आप तो ये यूज़ भी करते हो, पा से पतंग। किसकी पिक्चर है ये? पा से पतंग। किस किस को पतंग उड़ानी आती है? चलो जिसको भी उड़ानी आती है, पर अब आप यहाँ पर लिखोगे इसको, ठीक है? पा से पतंग कैसे लिखते हैं? स्टैंडिंग लाइन, फिर ऐसे करके ऐसे। क्या बन गया ये? पा से पतंग, ठीक है? कहाँ लिखेंगे पा से पतंग को? पिक्चर के सामने, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट पिक्चर देखिए किसकी है? माँ से मछली। कैसे लिखेंगे माँ से मछली? स्टैंडिंग लाइन, फिर छोटी सी स्टैंडिंग लाइन, थोड़ी सी छोटी सामने वाली से, फिर ऐसे टर्न करके ऐसे, ठीक है? माँ से मछली, यहाँ पर लिखे माँ से मछली सामने। अब नेक्स्ट पिक्चर देखिए किसकी है? क्या लग रहा है ये पिक्चर किसकी है? हा से हवन। जब हवन होता है, आपने देखा है हवन? आपके घर पे होता है हवन या कहीं आप गए हो हवन में, तो उसमें एक वो होता है, आ, को मतलब एक चीज़ पड़ी होती है, उसमें आग सी जल रही होती है, है ना? तो वो ऐसे ही दिखती है ना जब आग जलती है तो। तो ये क्या है? ये हा से हवन बोलते हैं इसको, ठीक है? तो हा से हवन कैसे लिखेंगे? स्टैंडिंग लाइन, फिर ऐसे करके थोड़ा सा ऐसे टर्न कर देंगे, फिर ऐसे करके ऐसे, ठीक है? ये हो गया हा से हवन। तो कहाँ लिखेंगे हा से हवन? पिक्चर के सामने यहाँ पर, ठीक है स्टूडेंट्स। एक बार हम फिर से रीड करते हैं। धा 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 से धनुष, ना से नल, पा से पतंग, मा से मछली, हा से हवन, ट से टमाटर, ड से डमरू, त से तरबूज एंड थ से थर्मस, ठीक है स्टूडेंट्स। इसी तरह से आपको अपनी कॉपी में work करना है। पिक्चर आप किसी से बनवा लीजिएगा, फिर पिक्चर को देखकर आप इसी तरह से अपनी कॉपी में work करिएगा, ठीक है। So thank you students.